बंद नसो को खोलने के साथ हड़ियों और जोरों के दर्द को बहुत यासानी से ठीक करने का काम करती है ये घरलो उपार साथ ही खून को पतला करने का काम करती है और प्लड सर्कुलेशन सही करती है हार्ट से रिलेटेट कोई भी समस्या है आर्टरीज में ब्लॉके जा गई है या आइसाइट वीक हो गई है लीवर ठीक से काम नहीं कर रहा है ये रामिटी कपजियत को दूर करती है पेट से जुरू हुई लगबग सभी समस्याओं को ठीक करने का काम करती है यहां तक कि सरीर को डिटॉक्स करने का भी काम करती है सरीर से विसैले पदात को निकालने का काम करती है इस्ट्रेस को कम करने का काम करती है यदि आपकी यादस कमजोर हो गई है तो यादस भी इंप्रूफ करती है और साथ ये करीब 80-90 पसंट बिमारियों से आपको बचा के रखती है ये रेमेडी बहुत ही पावरफुल रेमेडी है इसके इस्तेमाल से आपको 100% एफेक्टिव प्राप्त होगी ये बहुत ही पावरफुल है और इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है नुस्खे को बनाना बहुत ही आसान है बहुत ही सरल है और सभी कुछ आपके घर के किचन में मिल जाएगी कहीं आपको बाहर भी जाने की जोपनी पर इस्तेमाल करके देखे आप खुद ही हमें कमेंट बॉक्स में लिखके बताएंगे कि आपको कितना सारा फैदा हुआ है और सबसे खास बत इस रेमेडी का कोई साइड इफेक्ट नहीं है यह बहुत पुरानी रेमेडी है जब अधस्त रेमेडी है आई होप आप सब हो के लिए वीडियो बहुत फैदे बनाना है इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले आपको सौफ लेना है तो जहां तक सौफ के गुनों की बात की जाए तो यह एंटी कैंसर प्रॉपर्टी से भरपूर होती है यह आपके हिर्दे को स्वस्त रखने में दिल को स्वस्त रखने में जबदस फैदा करती है blood pressure को control रखती है high blood pressure या low blood pressure जो भी है आपको control रखेगी weight loss करने में बहुत मदद करती है, यदि आपका वजन बहुत ज़ादा बढ़ते जा रहा है वजन को control करती है, और साथ ही यदि कहीं भी सरीर में सूजन हो गई है उस सूजन को कम करने का काम करती है और खाने को बहुत अच्छे से पचाने का काम करती है यदि आपको acidity या पेट में gas बनने की समस्या धकार आने की समस्या कबजियत की समस्या है ये सभी समस्या से आप परिसान है तो बस इसे आप खाना खाने के बाद तुरत एक चमस खा लेज़े देखिए आपके ये सभी समय से दूर हो जाएगी पाचन क्रिया दुरुस्त करने में बहुत हेल्प करती है मोटा दाना वाला मीठी सौंफ बहुत फैयदे करती है तो ये सौंफ आप ले अब दूसरी चीज जो लेनी है वो है मंगरेला जिसे कलांजी कि बात की जाएग है ये ड्यावटीज को कंट्रोल करने का काम करती है दिल से जुरू ही सभी प्रॉलम को दूर करती है यादि हो तो ठीक करती हार्ट ब्लॉक कि आपको कभी नहीं होने देगी यदि आप इसका सेवन करते रहेंग तो दातों को मजबूत बनाने का काम करती है, खासी है और ठंड के प्रवाव साब को बचाती है, सरीर को डेटोक्स करने का सरीर से विसले पदात को निकालने का काम करती है, स्ट्रेस कम करती है और कबजेत को दूर करने का काम करती है, सरीर में यदि कहीं भी ब्लॉक नसों की ब्लॉक नसों को खुलने का काम करती है कमर गुटने एडी में या फिर कंदे की हड़ी में या फिर जगजग ज़ॉइंट में बहुत जादा दर्द रहती है यह सभी दर्द को बहुत ही आसानी से ठीक करती है कुछ दिन आप इसे मेरे बतायों तरीके से खा के देखिए यह ब छीव चबदस रेमेडी आज मैं बताने जा ही है यह रेमीडी को बनाने के लिजव सबसे पहले आप एक पैन ले और उसमें एक गलस पानी डाले और साथ ही, एक चम्मस उसमें possible यह से कलांजी बहुत है depress 언선 यह दोनों को ही आपको रात में ही भीगो के छोड़ देना है एक ग्लस पानी में तो इस तरह से देखे एक ग्लस पानी में मैंने इसे रात में ही भीगो के छोड़ दिया है और इसे रात भर आप इसे ढग करके रहने दीजे और दूसरा दिन सुबह आपको इसका इस्तिमाल कर यह दोनों ही चीज का अरोमा इस पानी में अच्छे से आ जाए तो यह देखे फ्रेंड इसमें अच्छे से उबाल आने लग गई है इस पानी में और यह अच्छे से पक रही है तो यह देखे फ्रेंड तो इसी तरह से अच्छे से पका लिया मैंने अब मैं गैस के फ्लेम को कर दे रही हूं 5-7 मिनट हो चुकी है अब मैं इसे अच्छे से छान लेती हूं अब यह बहुत ही जब दस रेमेडी बनके रेडी हुई है सौफ और मंग्रेला दोनों पावरफुल चीज है और दोनों चीज को जब मिला के बना जाता है तो यह और पर ज्यादा पावरफुल जब आप इसका सेवन करें तो हलका सा आप इसे थंडा कर लें गुण-गुणा ही पिए आप चाहें तो इसमें हलका सा मधु एड्ब कर सकते हैं लेकिन थोड़ा सा थंडा करके और यदि ड्रीजी पे संटर तो इसमें मधु एड्ट करें बनके रेडी हो गई है इस मिलाक अपको रोज सुबह खाली पेट करना है इस सेवन से अपकी डाविटिस कंटरूल और वजन कंट्रोल होना स्टार्ट हो जाएगा кол mötsp ब्लॉकन से खुलना स्टार्ट हो जाएगी ब्लड सर्कूलेशन बहुत ही अच्छ से होगी कैलसिम की कमी दूर होगी और हड्डियों से कट-कट की आवाजे आती हैं हड्डियों में दरद हो रही है घुटनों और कमर में या फिर हड्डियों में कहीं भी दरद है वह एकदम होना स्टार्ट हो जाएगी इतनी सारे गुन है इस रेमेडी में कि जिसकी बारे में बताना इस छोटी सी वीडियो में संभव नहीं है आप इसे तीन से चार दिन भी पिएंगे तो भी आपको बहुत जबदस फैदा करेगी मुझे विश्वास सब लिए वीडियो बहुत फ